आज शाम चार बजे लोकसभा में PM Modi बोलेंगे, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई चर्चा का देंगे जवाब। संसद की लाइब्रेरी बिल्डिंग में सुबह साढ़े नौ बजे NDA संसदीय दल की बैठक, PM Modi करेंगे बैठक की अध्यक्षता। संसद की कार्यवाही से हटाए गए राहुल गांधी के भाषण के कुछ शब्द अग्निवीर, अडानी, अंबानी और अल्पसंख्यक शब्द हटे। राहुल गांधी के हिंदू कहने वाले हिंसा करते हैं वाले बयान को भी रिकॉर्ड से हटाया गया। राहुल गांधी का अग्निवीर पर दिया गया बयान भी हटाया गया। राहुल ने बताया था यह पीएमओ की योजना है। लोकसभा में राहुल गांधी ने कल सरकार को कई मुद्दों पर घेरा। नीट पेपर लीक, मणिपुर महंगाई, अयोध्या को लेकर साधा निशाना। राहुल गांधी ने सदन में कहा, हिंसू हिंदू कभी हिंसा नहीं कर सकता, कभी नफरत और डर नहीं फैला सकता। राहुल गांधी के बयान पर पीएम, गृह मंत्री समेत छह मंत्रियों ने जताई आपत्ति। पीएम ने कहा, पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना गंभीर विषय। पीएम की आपत्ति पर राहुल का जवाब, कहा नरेंद्र मोदी, बीजेपी, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं, यह ठेका नहीं है। अमित शाह ने राहुल के बयान पर जताई आपत्ति, कहा हिंसा को धर्म से जोड़ना गलत, राहुल देश से माफी मांगे। अमित शाह ने कहा राहुल को भय की बात करने का अधिकार नहीं, आपातकाल में कांग्रेस के लोगों को भयभीत कांग्रेस ने लोगों को भयभीत किया था। स्पीकर ओम बिरला की राहुल गांधी को नसीहत, कहा बात रखते समय दूसरे की भावनाओं का रखे ध्यान। राहुल गांधी ने सदन में दिखाई भगवान शिव की तस्वीर, कहा भगवान शिव कहते हैं डरो मत, डराओ मत। राहुल ने सदन में किया भगवान शिव की अभय मुद्रा का जिक्र, कहा इस्लाम, सिख, ईसाई, बौद्ध और जैन धर्म में नजर आती है यह मुद्रा। सदन में नोकझोंक के बीच राहुल गांधी ने कहा हिंदू धर्म में साफ लिखा है सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए। राहुल गांधी ने अयोध्या में बीजेपी की हार का जिक्र किया, भगवान श्री राम ने बीजेपी को एक संदेश दिया। राहुल गांधी ने अयोध्या से सांसद अवधेश प्रसाद के साथ अपनी बात का जिक्र किया, कहा हार के डर से अयोध्या से नहीं लड़े मोदी। राहुल गांधी का सदन में दावा, अयोध्या एयरपोर्ट के लिए किसानों की जमीन छीनी गई, विकास के नाम पर छोटे दुकानदारों की दुकानें तोड़ी गई। अयोध्या को लेकर राहुल गांधी के दावे पर किरण रिजिजू ने कहा राहुल गांधी को अपनी बात साबित करनी होगी या माफी मांगनी होगी। अग्निवीर योजना पर बोले राहुल गांधी, अग्निवीर को शहीद का दर्जा नहीं देती मोदी सरकार, नहीं दिया जाता मुआवजा। राहुल गांधी के बयान पर बोले राजनाथ सिंह, सदन को गुमराह न करे राहुल, शहीद अग्निवीर को एक करोड़ रुपए दिया जाता है मुआवजा। मणिपुर पर बोले राहुल गांधी, पीएम के लिए मणिपुर स्टेट ही नहीं, प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं गए, मणिपुर को हिंसा में जला दिया। राहुल के बयान पर बोले जेपी नड्डा, कहा संसद में राहुल ने झूठ बोला, हिंदुओं को हिंसक कहने पर माफी मांगे राहुल। राहुल के बयान पर बोले विदेश मंत्री एस जयशंकर, कहा भाईचारे का दावा करने वाले हिंदुओं पर हमला कर रहे सेना के शौर्य का अपमान किया। नितिन गडकरी ने कहा राहुल ने हिंदू समाज पर आपत्तिजनक टिप्पणी की, संसद में भाषा की मर्यादा में तथ्यों पर करनी चाहिए।
केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा, राहुल गांधी ने हिंदुओं का घोर अपमान किया। राहुल के बयान से हिंदू समाज दुखी है। चिराग पासवान बोले, राहुल गांधी ने झूठा बयान देकर सदन को भ्रमित किया है। राहुल गांधी के बयान पर बोली प्रियंका गांधी, राहुल कभी हिंदुओं का अपमान नहीं कर सकते, जो कहा बीजेपी वालों के लिए कहा। कंगना रनौत ने कहा, राहुल का बयान स्टैंड अप कॉमेडी एक्ट था। राहुल ने भगवान को कांग्रेस का राजदूत बनाया। आर जे डी सांसद मीसा भारती ने कहा, राहुल गांधी ने हिंदुओं को कुछ नहीं बोला। राहुल ने कहा, हिंदू नहीं बीजेपी फैला रही है नफरत। राहुल गांधी बयान पर बोली बीजेपी, हिंदू धर्म पर सवाल उठाना कांग्रेस की पुरानी आदत। राहुल गांधी के बयान पर बोली कांग्रेस, बीजेपी के पास हिंदू समाज का ठेका नहीं। कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई बोले, राहुल गांधी के भाषण से बीजेपी बौखलाई, वे झूठ का सहारा ले रहे, सदन के अंदर मैंने सत्य की आवाज सुनी। कांग्रेस सांसद ने केंद्र पर लगाया मणिपुर के साठ हजार बेघर लोगों के अनदेखी का आरोप। राहुल के बयान पर बोले सीएम योगी, राहुल ने भारत माता की आत्मा को लहूलुहान किया। राहुल गांधी के बयान पर आर एस एस ने जताई आपत्ति। सुनील अंबेडकर ने कहा, हिंदुत्व को हिंसा से जोड़ना दुर्भाग्यपूर्ण। कई हिंदू संतों ने रखी राहुल गांधी के बयान की आलोचना, राहुल गांधी से माफी मांगने को कहा। स्वामी अवधेशानंद गिरी ने वीडियो संदेश में कहा, राहुल ने टिप्पणी से पूरे हिंदू समाज को कलंकित और अपमानित किया। स्वामी बालयोगी अरुणपुरी बोले, राहुल गांधी की टिप्पणी बेहद अपमानजनक और निंदनीय। अभय मुद्रा को इस्लाम से जोड़ने पर मुस्लिम धर्मगुरुओं ने जताया विरोध। सैयद नसरुद्दीन चिश्ती ने कहा, राहुल गांधी बयान वापस ले। संसद में राहुल गांधी के बयान पर बोले के सी वेणुगोपाल, राहुल ने जो कहा सही कहा, हम डरने वाले नहीं। राहुल गांधी के हिंदू वाले बयान को लेकर शिकायत, बीजेपी नेता ने पटना के गांधी मैदान थाने में दर्ज कराई शिकायत। राहुल गांधी के दावे पर शहीद अग्निवीर के पिता का खुलासा, कहा कुल एक करोड़ रुपए मुआवजा मिला, राहुल ने संसद में उठाया था मुद्दा। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर संसद में चर्चा, सुबह ग्यारह बजे लोकसभा में चर्चा की शुरुआत कर सकते हैं अखिलेश यादव। मानहानि केस में आज राहुल गांधी की सुल्तानपुर एम पी एम एल ए court में पेशी, अमित शाह पर टिप्पणी से जुड़ा है मामला। सी एम केजरीवाल की याचिका पर आज दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई, शराब घोटाले में सी बी आई की गिरफ्तारी को दी है चुनौती। दिल्ली शराब घोटाला मामले में बी आर एस नेता के कविता को झटका, दिल्ली हाईकोर्ट ने खारिज की जमानत अर्जी। टी एम सी नेता ताजमुल उर्फ जे सी बी की हैवानियत का एक और वीडियो, युवक युवती को पीटता दिखा आरोपी। पश्चिम बंगाल में महिला की पिटाई का एन एच आर सी ने लिया संज्ञान, मुख्य सचिव और डी जी पी से एक हफ्ते में रिपोर्ट मांगी। यू पी में एम एल सी उपचुनाव के लिए बी जे पी ने किया उम्मीदवार का ऐलान, बहोरन लाल मौर्य को बनाया उम्मीदवार।
तेज हवाओं और बारिश के साथ तूफान बेरिल की बारबाडोस में दस्तक, तूफान के चलते शहर में कर्फ्यू जैसे हालात। ग्रेनाडा के पास द्वीप पर पहुंचा खतरनाक तूफान बेरिल। तूफान से कई जगहों पर भारी क्षति, कई घरों की छतें और पेड़ उखड़े। दक्षिण कोरिया में दर्दनाक हादसा, सियोल में बेकाबू कार की टक्कर में नौ लोगों की मौत, चार घायल। पाकिस्तान में तीन हिंदू व्यापारियों के अपहरण पर विरोध प्रदर्शन, तीन दिन पहले हुआ व्यापारियों का अपहरण।
पाकिस्तान के जैकोबाबाद में अज्ञात हमलावरों का पुलिस चौकी पर हमला, हमले में एक पुलिस अधिकारी घायल। रूसी सीमा के पास अमेरिकी सैनिक होंगे तैनात, फिनलैंड के पंद्रह सैन्य बेस पर अमेरिकी सेना की होगी तैनाती। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट से ट्रंप को बड़ी राहत, नहीं चलेगा ट्रंप पर चुनावी नतीजे पलटने से जुड़ा केस, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट का फैसला। डोनाल्ड ट्रंप बोले यह संविधान की जीत है। छह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को कैपिटल हिल में ट्रंप समर्थकों ने हिंसा की थी। यूक्रेन का रूस के सेवस्तोपोल में विध्वंसक हमला, मिसाइल अटैक में कई घरों को भारी नुकसान। दक्षिण लेबनान में I D F की हिजबुल्लाह के ठिकानों पर स्ट्राइक, हमले में सैन्य इमारतें और बुनियादी ढांचा तबाह। गाजा के राफा में हमास का एंटी टैंक मिसाइल से I D F पर हमला, I D F के एक सैनिक की मौत, कई घायल। रूसी गोलाबारी में यूक्रेन की फायरिंग पोस्ट तबाह, टी एटी टैंक से फ्रंटलाइन का रूस ने किए हमले। रोबोटाइन में हाई एक्सप्लोसिव शेल से रूस की गोलीबारी, पोस्ट छोड़कर भागी यूक्रेनी सेना। खेरसोन में रूस का यूक्रेन के ड्रोन कंट्रोल टावर पर हमला, विस्फोट से तबाह यूक्रेनी ड्रोन कंट्रोल सेंटर। केन्या में टैक्स विरोधी प्रदर्शन में उनतालीस लोगों की मौत, तीन सौ साठ से ज्यादा घायल। गुजरात में मूसलाधार बारिश बनी आफत, अहमदाबाद, द्वारका, सूरत, गांधीनगर पानी पानी, घरों में घुसा सैलाब। गुजरात में मूसलाधार बारिश से तबाही, द्वारका के कई इलाकों में घुसा पानी, कई इलाके पानी में डूबे। गुजरात में देवभूमि द्वारका में मूसलाधार बारिश से जनजीवन प्रभावित, लोगों के घरों में घुसा पानी। गुजरात के जूनागढ़ में भारी बारिश से कई इलाके जलमग्न, ओजत नदी का जलस्तर बढ़ने से करीब दस गांव डूबे। जूनागढ़ में गांवों को बाढ़ से बचाने के लिए बनाया तटबंध भी टूटा, किसानों की फसलें बर्बाद। खतरे के निशान से ऊपर पहुंची अलकनंदा नदी, बद्रीनाथ में खाली कराया गया तप्तकुंड। राजस्थान में चुरू के जोरी सागर इलाके में टापू जैसे हालात, चार से पांच फीट तक भरा पानी, लोगों की मुसीबत बढ़ी। हरियाणा के करनाल में भारी बारिश से बन रही सड़क की हैरान करने वाली तस्वीरें आई सामने, तारकोल से सड़क बनाते नजर आए मजदूर। सड़क बना रहे विभाग के काम पर उठे सवाल, आला अधिकारी सड़क की करेंगे जांच। बारिश से सड़क निर्माण को लेकर कांग्रेस ने हरियाणा सरकार को घेरा, कहा बी जे पी ने बारिश से सड़क बनाने की नई टेक्नोलॉजी ईजाद की।
सड़क निर्माण पर सी एम सैनी का कांग्रेस पर पलटवार, कहा कांग्रेस खुद भ्रष्टाचार के दलदल में फंसी है। दिल्ली में फिर बारिश का अलर्ट, अगले दो दिन भारी बारिश की संभावना। मुरादाबाद में तीन दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश बनी आफत। पुणे में भूशी डैम के पास सर्च ऑपरेशन खत्म, सभी पांच लोगों के शव बरामद। बारिश से पानी पानी हुई यू पी रोडवेज की बस, सीट पर छाता लेकर बैठा दिखा यात्री। मुंबई में भारी बारिश से आफत, शिवाजी पार्क में कई जगह भरा पानी।
असम में बारिश ने मचाई तबाही, कई जिले बाढ़ में डूबे, लगातार बाढ़ बढ़ रहा है ब्रह्मपुत्र नदी का जलस्तर। सीएम हिमंता ने ऊपरी असम में बाढ़ की स्थिति को बताया गंभीर, कहा बचाव दल पूरी तरह से तैयार। मुंबई में फर्जी वीजा केस का मास्टरमाइंड गिरफ्तार, जाली दस्तावेज के जरिए नेवी कमांडर लोगों को भेजता था साउथ कोरिया। हरियाणा के करनाल में रेलवे ट्रैक पर बिखरे मालगाड़ी के कंटेनर, दोनों तरफ की ट्रेनों रूट को बाधित किया, कंटेनर हटाने का काम जारी। यूपी के सहारनपुर में डॉक्टर सैयद ने अमन बनकर की शादी, बंगाल की हिंदू युवती ने लव जिहाद का आरोप लगाया। राजस्थान के करौली में कार और ट्रक की भीषण टक्कर, हादसे में नौ लोगों की मौत। गुरुग्राम एक्सप्रेसवे पर भीषण सड़क हादसा, कार और ट्रक की टक्कर में सात लोग घायल। जी एस टी कलेक्शन ने भरा सरकार का खजाना, सालाना आधार पर जी एस टी में ग्यारह दशमलव तीन फीसदी की बढ़ोतरी हुई। मेधा पाटेकर को मानहानि मामले में पांच महीने की सजा, दस लाख का जुर्माना। चंडीगढ़ में नए क्रिमिनल कानूनों के तहत एफ I R दर्ज हुई, पहली चोरी और दूसरी मारपीट धमकाने के मामले में दर्ज की गई। ग्वालियर में दो पक्षों में विवाद के बीच सड़क पर फायरिंग और पथराव। ठाणे के खोपट में चलती गाड़ी अचानक बनी आग का गोला। यूपी के मैनपुरी में कक्षा दस के छात्र ने स्कूल के हॉस्टल में फंदा लगाकर की आत्महत्या। यूपी के सिद्धार्थनगर में दर्दनाक हादसा, नदी में डूबने से तीन बच्चों की मौत, नदी में नहाने गए थे लोग। मथुरा के कृष्ण विहार में टंकी गिरने से हादसे का वीडियो आया सामने, टंकी गिरने के बाद उठा मिट्टी गुबार। अहमदाबाद में सात जुलाई को निकलेगी भगवान जगन्नाथ की एक सौ सैंतालीसवीं रथ यात्रा। बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए रोज पहुंच रहे हजारों श्रद्धालु, यात्रा में कबूतरों के साथ दिखे तीर्थयात्री। अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि क्षेत्र ट्रस्ट का बड़ा फैसला, श्री राम मंदिर में पुजारियों के लिए ड्रेस कोड और मोबाइल के लिए नए नियम लागू। चक्रवाती तूफान के बीच बारबाडोस में फंसी भारतीय टीम, आंधी और तूफान की वजह से एयरपोर्ट बंद।